जब बात आती है क्रिप्टो करंसी की तो ज्यायतर लोग सोचते हैं कि बस बिटकॉइन ही एक क्रिप्टो करंसी है और वो इसी में पैसा लगाय जाते हैं लेकिन ऐसा नहीं है बिटकॉइन के लावा और भी बहुत सारी क्रिप्टो करंसी है जिन्होंने पिछले तीन महिनों म शांदार रिटरंस दिये हैं जैसे कि Ethereum एक क्रिप्टो करंसी है एक महिने पहले जब मैंने Bitcoin पर वीडियो बनाया था उस टाइम Ethereum का प्राइस था 59,000 रुपीज उस टाइम मैंने एक Ethereum पर्चेस किया था और आज एक Ethereum का प्राइस है एक लाग रुपे के आसपास यानि 40,000 रुपे का benefit एक महिने में हो चुका है सो आज के इस वीडियो में मैं आपको Bitcoin के साथ साथ ही दूसरे क्रिप्टो करंसी भी buy sale करने का खरीदने बेचने का complete process दिखाने वाला हूँ इसके लिए हम Coin Switch कुबेर application यूज करेंगे क्योंकि ये trusted है और काफी fast है इसमें आप 5 मिनट के अंदर KYC complete करके cryptocurrencies में investment शुरू कर सकते हैं Coin Switch कुबेर अकाउंट create करना काफी easy है जस्ट आपको अपना mobile number डाल कर continue करना है आपके नमबर पर एक OTP send के जाएगा OTP यहाँ डाल कर continue करेंगे कोई भी coin खरीदने या बेचने के लिए आपको KYC करनी होगी जिसके लिए आप profile पर click करेंगे KYC के लिए आप user verification पर click करेंगे इसमें आप basic verification पर click करेंगे इसमें आपको full name, date of birth और email id डाल कर verify पर click करना है आपकी email id पर एक OTP send के जाएगा OTP डाल कर continue करेंगे इसके बाद next अब आपको अपना pen card verify करना होगा जिसके लिए आप pen card verification पर click करेंगे आपको अपने pen card का एक photo click करना होगा next करेंगे इसमें guideline दी गई है आपको original pen card का photo click करना है computer या mobile से pen card का photo click नहीं करना है continue करेंगे camera enable करेंगे Camera के सामने आपको अपना pen card लाकर एक photo click करना है इसके बाद upload photo पर click करेंगे इसके बाद आपको pen card की back side का भी एक photo click करना है इस तरह से आप photo click करेंगे और upload photo पर click करेंगे pen card verify होने में 2-5 मिनट का time लगता है इसके बाद आप identity card verification पर click करेंगे ID card में आप आधार card, passport या water ID card दे सकते हैं चलिए हम आधार card choose करेंगे इसमें भी आपको guidelines मिल जाएगी आपको original आधार card का photo click करना है आपको computer या mobile phone से click नहीं करना है continue करेंगे इसमें आपको आधार card की front side का photo click करना है उसके बाद upload करेंगे इसके बाद आपको आधार card की back side का photo click करना है और उसको भी upload करेंगे इसके बाद आपको एक selfie लेनी होगी जिसके लिए आप take selfie पर click करेंगे और एक selfie लेंगे उसको भी upload करेंगे इसके बाद 2-5 मिनट के अंदर अंदर आपका verification complete हो जाएगा आप देख सकते हैं pen card verify हो चुका है ID card भी 2-5 मिनट के अंदर अंदर verify हो जाएगा इसके बाद आपको bank details add करनी होगी second option है bank details आप इस पर click करेंगे इसमें आपको account number डालना है उसके बाद account number 12 से डालना है confirm करने के लिए इसके बाद IFSE code डालेंगे इसके बाद choose करेंगे saving है या current account है और इसके बाद submit पर click करेंगे इसके बाद आपको 2-5 मिनट का wait करना होगा KYC complete हो जाएगी और आपके profile पर KYC verified का badge लग जाएगा इसके बाद आप किसी भी currency को buy sale कर सकते हैं किसी भी currency को buy करने के लिए पहले आपको पैसे add करने होंगे जिसके लिए आप deposit INR पर click करेंगे इसमें आप amount डालेंगे जितना भी आपको add करना है जैसे कि मुझे 5,000 रुपीज add करने है तो यहाँ पर 5,000 डालेंगे deposit पर click करेंगे अगर आप चाहें तो NEFT, RTGS या IMPS के थुरू भी add कर सकते हैं और अगर आप चाहें तो UPI के थुरू भी add कर सकते हैं चलिए मैं UPI से करूँगा तो पहला option चूज करूँगा UPI इसमें आपको UPI चूज करना है और यहाँ पर अपनी UPI ID डालकर pay now पर click करेंगे इसके बाद आपको जाना होगा UPI wallet में आपको notification मिल जाएगा उसपर आप click करेंगे अपना UPI pin डालकर payment करेंगे तो पैसे आपके coin switch कुबेर application wallet में add हो जाएगे जैसी कि आप यहाँ देख सकते हैं मेरे wallet में 5023 रूपीज है इसके बाद आप कोई भी crypto currency buy और sale कर सकते हैं जैसी कि bitcoin इसके बारे में सभी जानते हैं इसका market rank है first सभी crypto currencies में यह number one पर है और इसका market cap है 44,77,920 करोड रूपे अभी 82% लोग bitcoin buy कर रहे हैं और 18% लोग sale कर रहे हैं जब ज्यादा लोग किसी crypto currency को buy करते हैं तो उसका price बढ़ता है और जब ज्यादा लोग किसी crypto currency को sale करते हैं तो उसका price गिरता है अब जैसे कि मुझे bitcoin buy करना है तो buy पर click करेंगे इसके बाद यहाँ पर amount डालेंगे कितने amount का आपको buy करना है जैसे कि यहाँ पर मैं डाल देता हूँ 1,000 rupees preview buy पर click करेंगे आप देख सकते हैं coin switch fee है 0 यानि आपको कोई भी charge नहीं देना होगा buy now पर click करेंगे order successfully complete हो जाएगा इसी तरह से यहाँ पर और भी cryptocurrencies है जैसे कि Ethereum है जिसको short में ETH या Ether कहा जाता है इस पर click करेंगे इसमें आप देख सकते हैं पिछले एक साल में इसने 706% का return दिया है पिछले एक महिने में 98% का return दिया है और पिछले एक दिन में 8% का return दिया है निचे आप देख सकते हैं इसका market rank है 2 यानि ये सभी cryptocurrencies में दूसरे number पर आती है और अगर market cap की बात करें तो 10,49,108 करोड का इसका market cap है जो के काफी बड़ा है तो bitcoin के बाद ये second number पर आती है इसको भी काफी खरीदा और बेचा जाता है आप देख सकते हैं 67% लोग इसको buy कर रहे हैं और 33% लोग इसको sell कर रहे हैं अब जैसे कि हमें Ethereum cryptocurrency buy करनी है तो buy पर click करेंगे यहाँ amount डालेंगे जैसे कि मुझे 2000 रुपीज की buy करनी है तो मैं 2000 रुपीज डालूँगा फिर view buy कोई coin switch fees हमें नहीं देनी है by now order successfully complete हो जाएगा यहाँ पर और भी धेर सारी crypto currencies है आप view all पर click करेंगे तो आपके सामने सभी आ जाएंगी यह सैकडो में है अब जैसे कि एक crypto currency है ripple इसमें मुझे invest करना है तो ripple पर click करूँगा इसका आप देख सकते हैं पिछले एक साल का return रहा है 30% और पिछले एक दिन का return रहा है 5% इसका market rank है 5 यादि यह crypto currencies में 5 वे नंबर पर है और अगर market cap की बात करेंगे तो 90,852 करोड का इसका market cap है 80% लोग इसको buy कर रहे हैं और 20% लोग इसको sell कर रहे हैं तो जैसे कि हमें ripple क्रिप्टो करन्सी बाई करनी है बाई पर click करेंगे कितने amount की बाई करनी है जैसे कि मुझे 1500 रुपीज की बाई करनी है जैसे कि यहाँ पर मैं डालता हूँ light coin तो light coin सामने आगे इस पर click करेंगे इसका भी आप यहाँ पर chart देख सकते हैं पिछले एक साल में 167% का return दिया है और पिछले एक दिन में 5% का return दिया है नीचे scroll करेंगे तो market rank देख सकते हैं 7 इसका rank है यानि ये crypto currencies में 7 वे number पर आती है market cap की बात करें तो 67,240 करोड का इसका market cap है और trading activity की बात करें तो 59% लोग इसको buy कर रहे हैं और 41% लोग इसको sell कर रहे हैं अगर आपको buy करना है तो buy per click करेंगे यहाँ पर आप amount डालेंगे जैसे कि मैं डाल देता हूँ 500 रुपीज प्रिव्यू बाई पर click करेंगे buy now order successfully complete हो जाएगा इसी तरह से यहाँ पर आप कोई भी crypto currency buy कर सकते हैं जिसमें आपको लगता है कि उसका result अच्छा है जैसे कि bitcoin cash ये भी crypto currency है इसका आप देख सकते है market rank है 9 crypto currencies में ये 9th number पर है और इसका market cap है 6497 करोड 80% लोग इसको buy कर रहे हैं और 20% लोग इसको sell कर रहे हैं अब जैसे कि हमें buy करना है buy पर click करेंगे यहाँ पर amount डालेंगे कितने का आपको buy करना है अब जैसे कि मेरे wallet में पैसे नहीं है तो इसको मैं छोड़ देता हूँ जितने भी crypto currencies में आपने invest किया है सभी को एक जगा देखने के लिए आप portfolio पर click करेंगे आपके सामने सभी crypto currencies आ जाएंगी जिनमें आपने investment किया हुआ है जैसे कि Ethereum में मैंने 2000 रुटीज का investment किया हुआ है और अभी price गिर रहा है इसलिए इसमें थोड़ा loss है Ripple में भी थोड़ा loss है Bitcoin में भी थोड़ा loss है लेकिन Litecoin थोड़ा बढ़ रहा है तो इसमें थोड़ा profit है तो जब भी आप किसी crypto currency को buy करें तो आपको थोड़े time के लिए hold करना चाहिए क्योंकि जब उसका price बढ़ेगा तभी आपको profit होगा और अगर उसका price गिरेगा तो आपको loss होगा किसी भी crypto currency को sell करने के लिए आप उस पर click करेंगे और निचे आपको sell का एक option मिल जाएगा आप इस पर click करेंगे आपको कितना sell करना है 25%, 50% या 100% आप चूज करेंगे जैसे कि मुझे 100% sell करना है तो मैं 100% डालूँगा इसके बाद preview sale पर click करेंगे आपके सामने preview आजाएगा coin switch fees 0 यानि आपको कोई charge नहीं देना है sale करने का sale now पर click करेंगे order successfully complete हो जाएगा coin sale होने के बाद Indian rupees पर आप click करेंगे तो आपके wallet में पैसे add हो जाएगे और इनको अपने bank account में withdraw करने के लिए withdraw पर click करेंगे जितना भी amount आपको withdraw करना है वो आप यहाँ पर डालेंगे जैसे कि मैं डाल देता हूँ 500 rupees इसके बाद withdraw पर click करेंगे आपके सामने bank account आजाएगा जिसमें ये withdraw होगा confirm पर click करेंगे आपको अपना pin डालना होगा pin यहाँ पर आप डालेंगे इसके बाद आपकी email ID पर verification के लिए OTP आएगा आप यहाँ OTP डाल कर continue करेंगे तो आपका withdraw successful हो जाएगा आप देख सकते हैं 500 रुपीज withdraw हो चुके हैं और मेरे bank account में आ चुके हैं मेरे पास काफी सारे comments आते हैं कि क्रिप्टो करंसी से पैसा कैसे कमाया जाता है तो इसके पीछे कोई rocket science नहीं है बलकि यह क्रिप्टो करंसी है आप किसी भी क्रिप्टो करंसी को buy करते हैं उसके बाद आप wait करते हैं hold करके रखते हैं जब तक कि उसका price बढ़ जाए जैसे कि मान लिजे Ethereum का price अभी चल रहा है 99,118 रुपीज तो अगर अभी आप buy कर लेते हैं तो उसके बाद आप hold करके रखते हैं और आप wait करते हैं कि कभी ये 99,000 रुपीज से बढ़ है तो जैसी ये बढ़ेगा तो आपको profit होगा और अगर ये घटेगा तो आपको loss होगा आपको हमेशा क्रिप्टो करंसी में ऐसा पैसा invest करना चाहिए जो जरूरत से ज्यादा हो यानि जिसके loss होने पर आपको ज्यादा असर न पड़े आपको कभी भी उधार लेकर लोन लेकर ये जो आपका जरूरत का पैसा है इमर्जनसी के लिए रखा हुआ है उसको आपको क्रिप्टो करंसी में नहीं डालना चाहिए क्रिप्टो करंसी में आपको काफी ज्यादा प्रॉफिट भी हो सकता है जैसे कि आप देख सकते हैं पिछले एक साल में 306% का प्रॉफिट मिला है ये फिर हो सकता है कि आपको काफी loss भी हो जाए सो आई हो कि अब आप समझ गया होंगे कि कॉइन स्विच कुबेर एपकलिकेशन के दूरू किसी भी क्रिप्टो करंसी में इन्वेस्टमेंट कैसे किया जाता है कैसे बाई करते हैं कैसे सेल करते हैं और कैसे पैसे बैंक अकाउंट में विड्रॉ करते हैं